A brave tribal girl. Tribal होता है जनजातीय और ब्रेव होता है साहसी या बहादुर। एक साहसी जनजातीय लड़की। lesson को पढ़ेंगे। पहले मैं आपको थोड़ी इस इस lesson की स्टोरी के बारे में बता देता हूँ। तो यह स्टोरी एक लड़की रितु के बारे में है। तो वो अपने माता पिता के साथ एक गांव में रहती है। तो अब हम lesson शुरू करेंगे। तो आप image देख सकते हो, उसमें रितु ने एक सांप को पकड़ा हुआ है। तो आप पिक्चर देख के ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि वो बहादुर क्यों है। तो चलो हम lesson को पढ़ते हैं और मीना के बारे में और जानकारी हासिल करते हैं और पता लगाते हैं कि हमें इस lesson से क्या सीखने को मिलता है। तो चलो lesson को पढ़ते हैं। In a small tribal village in Rajasthan there lived a girl. Rajasthan के एक जनजातीय गांव में एक लड़की रहती थी। हर नेम वाज सीमा। उसका नाम क्या था? Seema. Seema's family was not very poor. Seema की फैमिली या परिवार ज़्यादा गरीब नहीं था। पुअर मतलब होता है गरीब और इसका अपोजिट होता है rich. They had some land, some cows and buffaloes. Cows होती है गायें और बफेलोज मतलब भैंसें और लैंड मतलब होता है भूमि या ज़मीन। तो कह रहा है कि वो ज़्यादा गरीब नहीं थे, उनके पास थोड़ी ज़मीन, कुछ गायें और भैंसें थी। In the same tribal village there lived another girl. उसी जनजातीय गांव में एक दूसरी लड़की रहती थी। हर नेम वाज रितु। जिस उसका नाम क्या था? Ritu. She was brave and beautiful.
ब्रेव होता है बहादुर और ब्यूटीफुल होता है सुंदर, जो कि बहुत सुंदर और बहादुर थी। बट she was poor, परंतु वह गरीब थी। Seema did not like her, Seema उसे पसंद नहीं करती थी। इस lesson में दो लड़कियों के नाम आए हैं, एक सीमा और दूसरा रितु। सीमा है वो थोड़े अमीर परिवार से थी और रितु एक गरीब फैमिली से बिलोंग करती है। One day Seema took her cows and buffaloes to the jungle for grazing. Grazing मतलब होता है चराना, जैसे वो पशुओं को जंगल में चराने के लिए ले जाती थी, तो ग्रेजिंग मतलब होता है चराना। एक दिन सीमा अपनी काउज और बफेलोज को जंगल में ग्रेजिंग के लिए ले गई। Seema like the quiet place. Liked होता है पसंद करना और क्वाइट मतलब होता है शांत और प्लेस मतलब स्थान। सीमा को शांत जगह या क्वाइट प्लेस पसंद करती थी। She saw Ritu under a tree there. वहाँ उसने रितु को एक पेड़ के नीचे देखा। Hello Seema, Ritu said, come here, this is a good place. Hello Seema, Ritu ने कहा, कम here, यहाँ आओ, there is a good place, यह एक अच्छा स्थान है। Seema did not answer. Seema ने कोई जवाब या आंसर नहीं दिया। She walked away, वह वहाँ से चली गई। She went to another place, वह दूसरी जगह चली गई। There was thick grass at that place. Thick grass मतलब घनी, एक जगह पर बहुत ज़्यादा और मोटी घास हो उसको बोलते हैं घनी घास। घनी देशी भाषा का शब्द नहीं है, हिंदी भाषा का शब्द है। तो वहाँ पर या उस स्थान पर बहुत घनी घास थी।
Suddenly Seema heard a sound. अचानक सीमा ने एक आवाज़ या साउंड सुना। हियर्ड मतलब होता है सुनना। She turned around. उसने पीछे देखा। There was a big python. Python का मतलब होता है अजगर। यह एक सांप की प्रजाति है जो आकार में बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं। तो वहाँ क्या था? वहाँ एक बड़ा पाइथन था। सीमा वाज फ्राइटेंड। फ्राइटेंड होता है भयभीत हो जाना या डर जाना। तो ये जाहिर सी बात है कि वो जंगल में रह रही थी और उसने अचानक एक बड़े सांप को देखा तो वह डर गई थी। The python attacked Seema. Python ने सीमा पर हमला कर दिया। अटैक्ड मतलब होता है हमला करना। It coiled itself around Seema's leg. Coiled मतलब होता है कुंडली मारना। मतलब उस सांप ने सीमा के पाँव पर वो लिपट गया, उसको बोलते हैं कोइल्ड या कुंडली मारना। उसने सीमा के पैरों की ओर कुंडली बनाई। She had great pain. उसे बहुत अधिक पीड़ा हुई। पेन मतलब होता है दर्द या पीड़ा। ओ हेल्प she cried. मदद करो वह चिल्लाई। क्राइड मतलब होता है चिल्लाना। Suddenly there was a blow of stick on the python. Blow होता है प्रहार या वार करना। अचानक अजगर पर एक स्टिक से प्रहार हुआ। सीमा लुक्ड बिहाइंड। सीमा ने पीछे देखा। There was Ritu. वह रितु थी। Don't worry, चिंता मत करो, said Ritu. She struck blow after blow on the python. उसने पाइथन पर या सांप पर एक के बाद एक प्रहार किए। But the python did not leave Seema. परंतु पाइथन ने सीमा को नहीं छोड़ा। लीव मतलब छोड़ना। Ritu then threw away the stick. उसके बाद रितु ने स्टिक को फेंक दिया। थ्रू मतलब फेंकना।
She caught the python's head and fought with it using her hands. उसने अजगर के सर को पकड़ा और अपने हाथों का यूज करने लगी। The python now left Seema and attacked Ritu. अब पाइथन ने सीमा को छोड़ दिया और रितु पर अटैक किया। Run away Seema, Ritu shouted. Shouted होता है चिल्लाना, रन अवे होता है भाग जाना। सीमा भागो, रितु चिल्लाई। नो रितु सैड सीमा। नहीं रितु, सीमा ने कहा। She stood there, वह वहीं खड़ी रही। Soon Ritu used all her force and threw the python away. थोड़ी देर में रितु ने अपनी पूरी ताकत के साथ पाइथन को दूर फेंक दिया या थ्रो कर दिया। Come Seema, she shouted. सीमा आओ, वह चिल्लाई। Both the girls run as fast as they could. दोनों लड़कियां जितनी तेज भाग सकती थी उस जगह से वे दौड़ी, उस जगह से वे भाग गई। They reached the grazing cows. वे घास चरती हुई गायों के पास पहुंची। रीच मतलब पहुंचना। Now they were safe. अब वे सुरक्षित थी। Seema looked at Ritu. सीमा ने रितु की ओर देखा। There were tears in her eyes. Tear होते हैं आंसू। सीमा ने उसकी आंखों में टीयर मतलब आंसू थे। Ritu, I am sorry. Ritu मुझे माफ़ करो या मुझे खेद है। I was very rude to you. Rude मतलब होता है क्रूर या अजीब, या आप कह सकते हो अशिष्ट। मतलब उसका रितु के लिए अपना स्वभाव थोड़ा अजीब था, वह उसके बारे में अच्छा नहीं सोचती थी, तो इसलिए उसने रितु से माफ़ी मांगी।
It is all right. अब यह सब ठीक है Seema. We are friends Ritu replied. हम दोस्त हैं, रितु ने जवाब दिया। रितु ने रिप्लाई किया। Was not Ritu a brave girl? क्या रितु एक बहादुर लड़की नहीं थी? Of course she was. Of course she was. वास्तव में वह बहादुर लड़की थी। Later she was awarded for her bravery. बाद में उसकी वीरता के लिए उसे पुरस्कार दिया। तो ये था बच्चों आपका lesson, जिसकी स्टोरी बहुत ही अच्छी है और आपको इस lesson से क्या शिक्षा मिलती है वो मुझे आप ज़रूर बताना। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसके क्वेश्चन आंसर करवा दूंगा, तो वो वीडियो आपको बहुत जल्द मिल जाएगी। जब तक के लिए आप इसी lesson को पढ़ो। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में।